अगर आप कोई स्कूल स्टूडेंट्स हैं या आप किसी बड़े कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ऐसे में अगर आप अपना मैथ स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो स्पीड पे तो आपको वर्क करना ही पड़ेगा। तो fast calculation tips and tricks Vedic maths की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज के इस वीडियो में हम देखेंगे 2 digit number का स्क्वायर निकालने की 3 ट्रिक्स। फर्स्ट ट्रिक है यूनिवर्सल मेथड, यानी ये हमेशा हर नंबर पे लगाई जा सकती है, हर 2 डिजिट पे लगाई जा सकती है। और ये जो सेकेंड और थर्ड ट्रिक्स हैं, आप सोचोगे फिर इनको पढ़ने की क्या जरूरत है, ये दोनों स्पेशल ट्रिक्स हैं। ये ऐसी जबरदस्त ट्रिक हैं जो कंडीशनल है, यानी कुछ शर्तें होती हैं इसमें, लेकिन अगर वो कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है तो देखते ही नंबर का स्क्वायर आप बता सकते हो। इतनी जबरदस्त ट्रिक है। अगर आप ये तीनों ट्रिक्स सीख लेते हैं, प्रैक्टिस कर लेते हैं, तो ये मेथड आपको कैलकुलेशन का मास्टर बना के छोड़ेगी। तो चलिए आज की पहली ट्रिक स्टार्ट करते हैं। Let's get started. चलिए हम बढ़ते हैं हमारी ट्रिक नंबर 1 की ओर, square of 2 digit number by universal method, यानी एक ऐसी मेथड जो हर एक 2 digit number पे लगाई जा सकती है। सपोज हमें 26 का स्क्वायर निकालना है। सबसे पहले आप करिए क्या, 6 का स्क्वायर बताइए, 36 होता है। 2 का स्क्वायर बताइए, 4 होता है, ठीक है। और अब क्या करिए, 2, 6 एंड 2, इन तीनों को मल्टीप्लाई कर दो। 2 into 6 12, 12 into 2 24। तो यहाँ पे 24 लिखना है, यहाँ पे एक डिजिट, यहाँ पे एक डिजिट छोड़ के, और बस अब इन्हें आपको कर देना है add. 6 as it is, 3 plus 4 7, 4 plus 2 6, 676 is square of 26। देखा कितनी जबरदस्त ट्रिक है। अब मान लो हमें 37 का स्क्वायर निकालना है। 37 का स्क्वायर, 7 का स्क्वायर होता है 49, 3 का स्क्वायर होता है 9। फिर क्या करना है, 3, 7 एंड 2, इन तीनों को मल्टीप्लाई कर दो। 3 7 ज़ा 21, 21 2 ज़ा 42, तो यहाँ पे 42 ऐसे लिखना है और अब इन्हें ऐड कर देना है। तो 9 ऐसे ही आएगा, 4 प्लस 2 6, 9 प्लस 4 13। तो ये हो गया 37 का स्क्वायर। है ना जबरदस्त ट्रिक। अब सपोज मुझे 42 का स्क्वायर निकालना है, तो इसमें पहला डिजिट है 2, 2 का स्क्वायर क्या होता है, 2 का स्क्वायर होता है 4, लेकिन हम लोग लिखेंगे 0 4, 2 डिजिट फॉर्मेट पे लिखना है। फिर नेक्स्ट नंबर है 4, 4 का स्क्वायर क्या होता है, 16 होता है, यहाँ पे हम लिखेंगे 16। फिर 4 इंटू 2, 4 2 ज़ा 8 एंड 8 इंटू 2 16। तीनों जो नंबर दिख रहे हैं ना, तीनों को मल्टीप्लाई करना है। 4 2 ज़ा 8, 8 2 ज़ा 16, यहाँ पे लिख लेंगे और बस तीनों को कर देंगे ऐड। तो 4 ऐसे नीचे आ जाएगा, 0 प्लस 6 6, 6 प्लस 1 7 एंड ये 1। ये देखिए 1764, ये है 42 का स्क्वायर। मान लीजिए मुझे 52 का स्क्वायर निकालना है, इसमें फर्स्ट नंबर है 2, 2 का स्क्वायर लिखिए 0 4, 5 का स्क्वायर लिखिए 25। उसके बाद 5 और 2 को मल्टीप्लाई करिए, 5 2 ज़ा 10 और उसे 2 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, 10 मल्टीप्लाइड बाई 2 यानी कि 20। तो यहाँ पे इस तरह से 20 लिखिए।
याद रखिए कि हमें दोनों साइड से एक एक डिजिट छोड़ के लिखना है। अब हम इन्हें ऐड कर देंगे। 4 ऐसे ही नीचे आ जाएगा, 0 + 0 0, 5 + 2 7 और ये 2, तो ये गया हमारा 52 का स्क्वायर। देखिए कितनी इंटरेस्टिंग ट्रिक है। अब सपोज हमें 74 का स्क्वायर निकालना है। सबसे पहला नंबर हमारा 4 है, 4 का स्क्वायर 16, 7 का स्क्वायर 49। अब उसके बाद क्या करना है, 7 को 4 से मल्टीप्लाई करेंगे, 7 4 जा 28 और 28 को हम 2 से कर देंगे तो कितना आ जाएगा, 56 आ जाएगा। इधर से एक डिजिट और इधर से एक डिजिट छोड़ के फिर बीच में लिखना है और बस अब इन्हें ऐड कर दीजिए। तो 6 ऐसे ही आ जाएगा, 1 + 6 7, 5 + 9 14, 14 और 1 इसमें ऐड होगा तो 1 + 4 5, तो ये आ जाएगा आपका 74 का स्क्वायर। चलिए कुछ और क्वेश्चन देख लेते हैं। 38 का स्क्वायर, 8 का स्क्वायर हमें लिखना है यहाँ पे 64, 3 का स्क्वायर लिखना है 9, उसके बाद 3 को 8 से मल्टीप्लाई करो, 3 8 जा 24 और फिर उसे 2 से कर दो तो 24 × 2 होता है 48। बस अब इन्हें ऐड कर दीजिए, ये 4 ऐसे नीचे आ जाएगा, 8 + 6 14 और 1 जो है वो इसमें ऐड हो जाएगा, 9 + 4 13, 13 + 1 14। तो ये देखिए ये है 38 का स्क्वायर। तो इस तरह से हम कोई भी दो डिजिट नंबर का स्क्वायर निकाल सकते हैं। I hope आप समझ पाए होंगे। तो ये तीनों आपके लिए होमवर्क है, ऐसे ही आप इसे सॉल्व कीजिए और प्रैक्टिस करते रहिए। जब आप प्रैक्टिस करके थोड़ी सी स्पीड बढ़ा लेंगे फिर देखेंगे कि कितना कमाल करती है vedic maths की ये ट्रिक। ये तो थी हमारी आज की स्क्वायर निकालने की फर्स्ट ट्रिक। चलिए बढ़ते हैं हम लोग ट्रिक नंबर 2 की ओर। ये कंडीशनल ट्रिक है, ये हर उन दो डिजिट नंबर्स में लगाई जा सकती है जिसमें 5 एंड डिजिट में आता है। एंड में अगर 5 आता है ना, देखते साथ ही आप आंसर बता सकते हो। You don't need pen and paper, pen की जरूरत ही नहीं है। अगर आपको इस तरह के नंबर स्क्वायर निकालने के लिए दिए हैं ना, पेन और पेपर की जरूरत नहीं है, देखो और स्क्वायर बता दो। चलिए देखते हैं कैसे। इन सब नंबर में लास्ट में 5 आ रहा है, तो आप क्या करो, 5 का स्क्वायर क्या होता है 25, यहाँ 25 लिख दो। अब बचता क्या है 3, 3 का अगला नंबर कौन है 4, उसको 3 से मल्टीप्लाई कर दो, 3 × 4 12। ये लीजिए आ गया आंसर, है ना जबरदस्त ट्रिक। 5 का स्क्वायर 25, 2 बचता है, 2 का अगला नंबर क्या है 3, 2 × 3 होता है 6, ये इसका आंसर है। 45 का स्क्वायर पहले आएगा 25, 4 बचता है, 4 का अगला नंबर कौन है 5 है, तो 4 × 5 हो जाएगा 20, ये आ गया इसका स्क्वायर। 75 का स्क्वायर, 5 का स्क्वायर 25, 7 का अगला नंबर क्या है, नेक्स्ट नंबर क्या है 8 है, 7 × 8 होता है 56। तो इस ट्रिक से उन सभी नंबर्स का स्क्वायर निकाल सकते हैं जो 5 से एंड होते हैं। तो ये तीन है आपके होमवर्क, सॉल्व कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए और यूज करिए इन्हें क्वेश्चंस में। चलिए अब हम अपनी सीरीज को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं ट्रिक नंबर 3 की। तो बेसिकली ट्रिक नंबर 3 का नाम है निखिलम सूत्र। ये ट्रिक या ये vedic maths की मेथड उन सभी नंबर्स पे लगाई जा सकती है जो कि बेस के नजदीक है।
बेस क्या होते हैं? वो नंबर्स होते हैं जो 10 की पावर में लिखे जा सकते हैं। 10, 100, 1000, 10,000, ये सब बेस नंबर कहलाते हैं। ठीक है, तो जब कोई नंबर 94, 93 ऐसा होता है तो ये 100 के नज़दीक है, तो हम कहेंगे कि उस नंबर का बेस जो है वो 100 है। अगर कोई नंबर 992, 995 ऐसा है तो हम लोग कहेंगे तो वो किसके नज़दीक है? वो 1000 के नज़दीक है, तो हम लोग कहेंगे कि उस नंबर का जो बेस है वो कितना है? 1000। ठीक, अब देखिए इस तरह के स्क्वायर निकालना अगर किसी कैलकुलेशन में आ जाता है और हम अगर ऑर्डिनरी मेथड से करते हैं, ट्रेडिशनल मेथड से करते हैं, तो कितना टाइम टेकिंग होता है। vedic maths की ये ट्रिक आपको कहती है कि आप देखते ही साथ नंबर का स्क्वायर बता सकते हो। तो चलिए देखते हैं क्या है वो मेथड। अगर मैं आपसे पूछूं कि ये नंबर्स किसके नज़दीक हैं, किसके क्लोज हैं, तो आप कहोगे 100 के क्लोज हैं। तो बस अब ये जो पहला नंबर है 93 का स्क्वायर, 93 100 से कितना कम है? 7 कम है। तो 93 में से 7 को माइनस कर दीजिए। क्योंकि ये नंबर अपने बेस से 7 कम है तो 93 से मैं 7 माइनस कर दूंगी। 93 माइनस 7 हो जाएगा 86। तो यहाँ पे मुझे लिख लेना है 86। अब ये कितना कम था 100 से? 7 कम था, तो 7 का स्क्वायर यहाँ लिख लीजिए जो कि होता है 49। ये हो गया 93 का स्क्वायर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 95 स्क्वायर। ये 95 अपने बेस यानी कि 100 से कितना कम है? 5 कम है। तो 95 में से 5 को माइनस कर दो, तो 95 माइनस 5 कितना हो जाएगा? 90 हो जाएगा। यहाँ लिख लिए 90। अब ये 95 100 से कितना कम था? 5 कम था, तो 5 का स्क्वायर यहाँ लिख लीजिए 25। आ रही बात समझ में? अगला नंबर देखते हैं 97 का स्क्वायर। ये 100 से कितना कम है? 3 कम है। तो 97 में से मैं 3 माइनस कर दूंगी तो कितना आएगा? 94 आएगा। अब ये 3 कम था ना, तो 3 का स्क्वायर लिखिए यहाँ पे, तो 09 2 डिजिट फॉर्म में लिखिएगा, तो ये हो गया इसका आंसर। 91 स्क्वायर, 91 अपने बेस से कितना कम है? 9 कम है। तो 91 में से 9 माइनस कीजिए। जब 91 में से 9 माइनस करेंगे तो 82 आएगा। अब ये कितना कम था? 9 कम था, तो 9 का स्क्वायर यहाँ लिखिएंगे 81। तो ये है उन नंबर्स का स्क्वायर जो कि बेस के नजदीक है। अब एक सवाल उठता है यार कि क्या ये ट्रिक उन नंबर्स पे नहीं लगाई जा सकती जो कि 100 से ज्यादा है? ये कम थे तो क्या ज्यादा पे नहीं लगाई जा सकती? डेफिनेटली लगाई जा सकती है। तो चलिए कुछ ऐसे नंबर्स देख लेते हैं जो कि 3 डिजिट के भी हैं। चलिए देखते हैं इन नंबर्स का स्क्वायर कैसे देखते ही आप बता सकते हो। 103 का स्क्वायर, ये सारे नंबर्स 100 के नजदीक है यानी कि क्लोज है, तो हम कहेंगे इनका बेस है 100। अब ये 103 100 से कितना ज्यादा है? 3 ज्यादा है, तो इस 103 में 3 ऐड करना है तो कितना आएगा? 106 आएगा। क्योंकि ये 100 से 3 ज्यादा था तो हम लोग इसमें 3 ऐड कर दिए।
अब ये 100 से 3 ज्यादा था ना, तो 3 का स्क्वायर जो है यहाँ पे मुझे लिखना है। 3 का स्क्वायर क्या होता है? 9 होता है, तो हम लोग लिखेंगे 09। 104 का स्क्वायर, ये नंबर 100 से कितना ज्यादा है? 4 ज्यादा है, तो इस 104 में 4 ही ऐड करेंगे। तो 104 में मैं 4 ऐड करूंगी तो कितना आ जाएगा? 108 आ जाएगा। अब ये कितना ज्यादा था? 4 ज्यादा था ना, तो 4 का स्क्वायर यहाँ लिखिए जो कि होता है 16। 106 100 से कितना ज्यादा है? 6 ज्यादा है, तो 106 में हम 6 ऐड कर देंगे तो 112 हो जाएगा। अब ये जो 6 है ना, इसका स्क्वायर यहाँ लिखिए 36। 101 100 से कितना ज्यादा है? 1 ज्यादा है, तो 101 में मैं 1 ऐड कर दूंगी तो आ जाएगा 102। अब इस 1 का स्क्वायर यहाँ लिखिए जो कि होता है 01। देख सकते हैं हम कितनी आसानी से ये निकलम सूत्र को समझ सकते हैं। अब स्क्वायर निकालना भी हो गया है बच्चों का खेल। तो I hope ये तीनों मेथड, ये तीनों ट्रिक आपको समझ आई होंगी और आपको पसंद आई होंगी। Vedic maths fast calculation tips and tricks की सीरीज जारी रहेगी। सब्सक्राइब कीजिए Maths is Easy को अगर आप इस चैनल पे नए हैं, और हमारे इन वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching.